नमस्कार दोस्तों, the president has proclaimed emergency, this is nothing to panic about. इन्हीं शब्दों के साथ उस समय की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने पूरे देश पर emergency अनाउंस कर दी थी। और आज भी कहा जाता है कि ये emergency जो थी वो आज भी Indian Democracy पर लगा काला धब्बा है। आखिर ये emergency क्यों लगाई गई थी? कुछ नेताओं का मानना यह है कि उस समय जो बिहार में जेपी आंदोलन चल रहा था उसको दबाने के लिए ये emergency लगाई गई थी। वहीं कुछ बड़े नेता जो कि खुद कांग्रेस से आते थे, उनका मानना यह है कि इंदिरा गांधी ने अपनी प्रधानमंत्री की कुर्सी को बचाने के लिए देश पर यह emergency थोपी थी। तो आइए इस वीडियो में हम डिटेल में जानते हैं कि आखिर देश के ऐसे क्या हालात थे उस वक्त कि यह emergency इंदिरा गांधी को लगानी पड़ी थी। तो कहानी शुरू होती है 1966 में, जब उस समय के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ताशकंद गए थे ताशकंद अग्रीमेंट पर साइन करने। इस अग्रीमेंट पर साइन करने के बाद किसी सस्पिशियस सर्कमस्टेंसेस में लाल बहादुर शास्त्री की वहाँ पर मृत्यु हो जाती है और जिसके बाद 1967 में एक बार फिर से इंडिया में इलेक्शंस होते हैं और उस इलेक्शन में Indira Gandhi as a prime minister बनकर के आती हैं। लेकिन ये 1967 की जो कांग्रेस की गवर्नमेंट थी वो बड़ी ही वीक थी और वो बहुत सारी पार्टियों को मिला करके बनाई गई थी। और इसीलिए कहा जाता है, और उस टाइम के बड़े नेता जैसे कि राम मनोहर लोहिया ने यह कहा था कि कांग्रेस के कुछ बड़े सिंडिकेट के नेताओं ने इंदिरा गांधी यानी कि गुंगी गुड़िया को प्रधानमंत्री बना दिया है। 1967 में जब इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री हुआ करती थी, उसी समय पर उस टाइम के कांग्रेस के बड़े नेता Morarji Desai deputy prime minister और फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करते थे। और कहा जाता है कि जो रियल पावर थी वो मोरारजी देसाई के पास थी। अब 1967 में इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री तो बन गई थी, पर जैसा देश दुनिया उनको कमजोर समझ रही थी वैसी कमजोर वो बिल्कुल भी नहीं थी। इंदिरा गांधी के कुछ अलग ही प्लान्स थे। 1967 के चुनाव के रैली के दौरान इंदिरा गांधी ने गरीबों से बड़े-बड़े वादे किए थे। अब अपने किए हुए इस वादे को पूरा करने के लिए पहला कदम इंदिरा गांधी ने 1969 में लिया, जब उन्होंने ये डिसाइड किया कि वो भारत के जो 14 प्रमुख बैंक हैं उनका नेशनलाइजेशन करेंगे, यानी कि राष्ट्रीयकरण करेंगे। इंदिरा गांधी को ये चीज बड़े अच्छे से पता थी कि अगर वो बैंकों के नेशनलाइजेशन के लिए जाती हैं, क्योंकि वो इतना बड़ा फाइनेंशियल मैटर है, तो उस पर फाइनेंस मिनिस्टर के साइन लगेंगे। लेकिन उनके इस नेशनलाइजेशन के डिसीजन के खिलाफ जो नेता, सबसे बड़ा नेता खड़ा होगा वो खुद उनके फाइनेंस मिनिस्टर मोरारजी देसाई खड़े होंगे, क्योंकि Morarji Desai more of a capitalism की सोच के नेता थे और वहीं पर इंदिरा गांधी सोशलिज्म को फॉलो करती थी। तो इंदिरा गांधी ने मोरारजी देसाई को फोर्स किया या कह लो मजबूर कर दिया कि आप अपने फाइनेंस मिनिस्टर के पद से इस्तीफा दे दीजिए।
मोरारजी देसाई हालाँकि इतने कमज़ोर नेता नहीं थे, उन्होंने इस्तीफा तो उस समय दे दिया फाइनेंस मिनिस्टर की पोस्ट से, लेकिन उसके बाद ही कांग्रेस को दो हिस्सों में तोड़ दिया। और जो 1967 के चुनाव में कांग्रेस की गवर्नमेंट बनी थी, वो 283 सीट्स पा करके बनी थी, उसमें से पैंसठ एमपीज का समर्थन इंदिरा गांधी जी से वापस ले लिया गया। हालाँकि उस समय डीएमके के सपोर्ट से किसी तरीके से इंदिरा गांधी ने अपनी सरकार बचाई और वो प्रधानमंत्री बनी रही। और जैसे ही मोरारजी देसाई ने अपने फाइनेंस मिनिस्टर के पद से इस्तीफा दिया, उसके दो दिन बाद ही पूरे देश में बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। राष्ट्रीयकरण करने का मतलब यह था कि जो आज तक बैंक्स प्राइवेट ओनर्स चला रहे थे, अब उनको खुद सरकार चलाएगी। और यहीं से कुछ बड़े बड़े फाइनेंस हाउसेस भी नाराज़ हो गए इंदिरा गांधी से। लेकिन अब इस एक कदम ने इंदिरा गांधी को गरीबों के बड़े करीब पहुँचा दिया था। 1969 के बैंकों के राष्ट्रीयकरण के बाद इंदिरा गांधी नहीं रुकी। उन्होंने ठीक एक साल बाद 1970 में एक और बड़ा डिसीज़न लिया कि उन्होंने कहा कि प्रीवी पर्स को हम एबॉलिश कर देंगे। एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए उन्होंने उस समय प्रीवी पर्स को एबॉलिश कर दिया। प्रीवी पर्स का मतलब यह था कि जो आज़ादी के पहले प्रिंसली स्टेट्स हुआ करते थे, उन तिरानवे प्रिंसली स्टेट्स को एकजुट करके एक पूरा देश बनाया था। तो उस समय की गवर्नमेंट और उस समय के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने उन प्रिंसली स्टेट से प्रॉमिस किया था कि हम आपको मुआवजे के तौर पे कुछ पेंशन का अमाउंट देंगे जिसको हम प्रीवी पर्स कहेंगे। और इस प्रीवी पर्स से डील करने के लिए एक पर्टिकुलर आर्टिकल भी कॉन्स्टिट्यूशन में 291 ए को इंसर्ट किया गया था। और इसी आर्टिकल को इंदिरा गांधी ने रिपील कर दिया अपने ऑर्डिनेंस से और उन्होंने प्रीवी पर्स को भी एबॉलिश कर दिया। इससे बहुत बड़े बड़े जो प्रिंसली स्टेट थे उस समय के, जो बड़े राजा महाराजा थे, वो इंदिरा गांधी से काफ़ी नाराज़ हो गए, जिनमें से कई रजवाड़े तो खुद कांग्रेस पार्टी के अंदर ही थे। उन सारे रजवाड़ों ने मिलकर के इंदिरा गांधी के खिलाफ चुनाव लड़ने का मन बना लिया था। लेकिन इंदिरा गांधी के इन दो डिसीज़न, बैंकों का राष्ट्रीयकरण और प्रीवी पर्स के एबॉलिशन से, वो उन्होंने ये साबित कर दिया था कि उन्होंने जो वादे किए हैं वो हवाई वादे नहीं हैं, बल्कि वो सच में गरीबों की नेता है। अब इसके बाद इंदिरा गांधी ने एक और छोटी सी चीज़ की थी जो बहुत लोगों की जिस पे नज़र नहीं जाती है। इंडिया में 1967 में इलेक्शन हुए थे और उनके पाँच साल बाद यानी कि 1972 में अगले इलेक्शंस होने थे। लेकिन इंदिरा गांधी ने जो ये दो चीज़ें की थी, बैंकों का राष्ट्रीयकरण और प्रिवी पर्स को एबॉलिश करना, उसको इनकैश करने के लिए उन्होंने जो इलेक्शन 1972 में होने वाले थे उसको प्रीपोन करके 1971 में ही करवा लिया और इसका फ़ायदा भी इंदिरा गांधी को मिला। 1971 में पुरजोर बहुमत से फिर से इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी और कांग्रेस की सरकार बनी। यह पीरियड इंदिरा गांधी के पॉलिटिकल करियर का पीक पीरियड था 1971 का, और इसी में आगे चलकर एक और घटना होती है जो कि इंदिरा गांधी के पॉलिटिकल करियर को और स्ट्रांग बना देती है।
साल 1971 नवंबर के महीने में एक इशू शुरू होता है पाकिस्तान में, ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान के बीच, जिसमें फाइनली 1971 में इंडिया इंटरवीन करता है और वहाँ पे पाकिस्तान को हरा देता है, जिसके बाद पूरी दुनिया से इंदिरा गांधी ने कहा कि मुबारक हो, बांग्लादेश हुआ है। अब देखो, जब कोई प्रधानमंत्री वॉर लड़ता है, वो भी खास तौर से पाकिस्तान के खिलाफ, तो उसकी लोकप्रियता पूरे देश में बढ़ जाती है। और वही 1971 में इंदिरा गांधी के साथ भी हुआ। उनकी लोकप्रियता पूरे देश में बहुत ज्यादा बढ़ गई और लोगों ने ऐसा एक्सेप्ट कर लिया कि इंदिरा गांधी जो है वो ग्लोबल लेवल पे बड़ी ही स्ट्रांग लीडर हैं, जो इंडिया के, इंडिया का नाम ग्लोबल लेवल पर लेकर के जाएँगी। ये 1971 का टाइम तो पीक पीरियड था ही इंदिरा गांधी के पॉलिटिकल करियर का, लेकिन ये पीक पीरियड अब धीरे-धीरे खत्म होता है और फाइनली मुसीबतें शुरू होती हैं इंदिरा गांधी के लिए 1972 में। ये मुसीबतें फाइनेंशियली मुसीबतें थी जो कि देश झेल रहा था उस समय, और कह लो तो आप पूरी दुनिया भी झेल रही थी उस समय, क्योंकि भारत पिछले 9 साल में दो बार वॉर लड़ चुका था बड़े लेवल पे। एक 1965 का वॉर लड़ा था और फिर 1971 का वॉर लड़ा था, जिसकी वजह से देश में, पूरे देश में इन्फ्लेशन के रेट्स बहुत ज्यादा हाई हो गए थे और इसके कारण बहुत बड़ा सेटबैक लगा था गवर्नमेंट को भी और लोगों को भी बड़ी दिक्कत हो रही थी। दूसरा जो कारण था इंडियन इकोनॉमी के सेटबैक का, वो था पूरे देश में ऑयल क्राइसिस। 1973 के पीरियड में जहां जब इजराइल और अरब देशों के बीच में वॉर चल रही थी, तो अरब देशों ने एक ऑयल एम्बार्गो लगा दिया था, जिस, जिसके कारण पूरे दुनिया में ऑयल की कमी हो गई थी और उसकी मार इंडिया पर भी पड़ी, जहां पर ऑयल के प्राइसेस बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ गए। अब देखिए, आम लोगों को मतलब नहीं होता है कि ग्लोबल लेवल पे क्या चल रहा है, इंटरनेशनल रिलेशंस कैसे चल रहे हैं, जिसकी वजह से ये रेट बढ़ रहे हैं घट रहे हैं, उससे कोई मतलब नहीं होता है। उनको अपने रोजमर्रा के सामान से ही मतलब होता है। अब धीरे-धीरे क्योंकि ये इकोनॉमिक कंडीशंस खराब होना शुरू हो गई थी, इसलिए लोगों का परसेप्शन जो है वो इंदिरा गांधी गवर्नमेंट के खिलाफ होने लगा धीरे-धीरे। और इसके बाद पूरे इंडिया में कई सारे स्टेट्स में प्रोटेस्ट शुरू हुए, लेकिन उनमें से तीन प्रमुख प्रोटेस्ट हैं जिन्होंने इंदिरा गांधी को सही मायने में चैलेंज किया था पहली बार। जो पहला प्रोटेस्ट था वो जयप्रकाश नारायण के अंडर में बिहार में हो रहा था। जो ये बिहार के आज के आप बड़े लीडर्स देखते हो, जैसे कि लालू प्रसाद यादव, जैसे कि नीतीश कुमार, सुशील मोदी, रामविलास पासवान, ये सारे लीडर्स उस समय स्टूडेंट लीडर्स हुआ करते थे, यानी कि छात्र नेता हुआ करते थे। और उन्होंने जयप्रकाश नारायण से रिक्वेस्ट की थी कि आप हमारे साथ इस प्रोटेस्ट में आइए जो गवर्नमेंट के खिलाफ हम कर रहे हैं और बढ़ते कीमतों के खिलाफ हम कर रहे हैं, और इस प्रोटेस्ट को एक नेशनल लेवल का प्रोटेस्ट बनाइए। जयप्रकाश नारायण भी खासा नाराज हुआ करते थे उस समय इंदिरा गांधी की गवर्नमेंट से, क्योंकि वो मानते थे कि इंदिरा गांधी के बहुत सारे डिसीजंस ऑटोक्रेटिक हैं और वो लोगों की सजेशंस नहीं लेती। इसलिए जयप्रकाश नारायण ने बिहार के इन लीडर्स को ज्वाइन किया और उस बिहार के प्रोटेस्ट को, जिसको जेपी आंदोलन के नाम पे आज भी हम जानते हैं, उसको एक नेशनल लेवल का प्रोटेस्ट बनाया।
वहीं दूसरी तरफ कुछ स्टूडेंट्स ने गुजरात में फीस हाइक को लेकर के गवर्नमेंट के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था और ये गुजरात के प्रोटेस्ट भी बहुत हाई लेवल पर होने लगे थे। यहाँ तक कि नौबत ये आ गई कि इंदिरा गांधी को उस समय के जो सीएम थे गुजरात के, उनको हटाना भी पड़ गया था उनकी पोस्ट से। तीसरा सेटबैक जो इंदिरा गांधी को लगा वो रेलवे एम्प्लॉयज के स्ट्राइक से लगा। रेलवे एम्प्लॉयज के यूनियन के उस समय के बड़े लीडर हुआ करते थे जॉर्ज फर्नांडिस। उन्होंने गवर्नमेंट की नीतियों से परेशान होकर 16 से 17 लाख रेलवे एम्प्लॉयज को लेकर के एक बहुत बड़ा रेलवे स्ट्राइक किया, जिसको शायद दुनिया का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल स्ट्राइक कहा जाता है आज भी। और वो स्ट्राइक ने भी इंदिरा गांधी को बहुत बड़ा सेटबैक दिया। इतने सारे प्रोटेस्ट को देखने के बाद भी इंदिरा गांधी बैकफुट लेने को तैयार नहीं थी। वो अभी भी इन प्रोटेस्ट को दबाने के लिए अपनी पूरी पुरजोर कोशिश कर रही थी। लेकिन इलाहाबाद हाईकोर्ट के एक डिसीजन ने इंदिरा गांधी को फाइनल ब्लो दिया, जिससे उनको बड़ा ही चोट पहुँची। यह डिसीजन था इलाहाबाद हाईकोर्ट का इंदिरा गांधी के इलेक्शन से रिलेटेड। देखो 1971 में जब इलेक्शन हो रहे थे तो इंदिरा गांधी उत्तर प्रदेश की रायबरेली सीट से चुनाव लड़ रही थी और वहीं पर उनके खिलाफ जो कैंडिडेट लड़ रहे थे उनका नाम था राजनारायण, जो कि उस समय के बड़े नेता हुआ करते थे। उन्होंने कोर्ट में इस इलेक्शन को चैलेंज किया था इंदिरा गांधी की सीट पे जो हुआ था। उन्होंने कहा था कि इंदिरा गांधी ने गवर्नमेंट मशीनरी का गलत तरीके से इस्तेमाल करके ये चुनाव जीता है। और इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इंदिरा गांधी को दोषी पाया इलेक्टोरल माल प्रैक्टिस का और उनकी जो लोकसभा सदस्यता थी उसको भी रद्द कर दिया। ये फाइनल सेटबैक था इंदिरा गांधी का। हालाँकि इंदिरा गांधी इस इलाहाबाद हाईकोर्ट के डिसीजन को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करती हैं और सुप्रीम कोर्ट उस समय देश की सिचुएशन को देख करके कुछ समय का स्टे लगा देता है इलाहाबाद हाई कोर्ट के इस डिसीजन पर। अब इंदिरा गांधी के खिलाफ पूरा एक ऐसा माहौल बन चुका था देश में और कई बार ये नारे लगते थे और जगह-जगह पे ये पोस्टर्स देखे जाते थे कि प्रधानमंत्री इस्तीफा दो, इंदिरा गांधी इस्तीफा दो, इंदिरा गांधी को हटाओ और लोकतंत्र को बचाओ, ऐसे नारे दिए जाने लगे उस समय पर इंदिरा गांधी के खिलाफ। लेकिन इंदिरा गांधी का पीछे मुड़ के देखने का बिल्कुल भी मन नहीं था और अब उनको अगर अपनी सत्ता बचानी थी तो उनके पास सिर्फ एक चारा था और वो कॉन्स्टिट्यूशन का एक आर्टिकल था, आर्टिकल 352, जिसको हम national emergency के नाम से जानते हैं। देखो आर्टिकल 352 जो national emergency जिससे प्रोक्लेम होती है पूरे देश पर, ये तीन कारणों से किया जा सकता है। या तो पूरा देश वॉर के सिचुएशन में हो, या आर्म्ड रेबेलियन के सिचुएशन में हो, या एक्सटर्नल एग्रेशन के सिचुएशन में हो। लेकिन ये शब्द जो आप आर्म्ड रेबेलियन देख रहे हो, ये शब्द उस समय कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं हुआ करता था। इसकी जगह पर दूसरा शब्द था जिसको हम इंटरनल डिस्टर्बेंस बोलते हैं और इसी इंटरनल डिस्टर्बेंस शब्द को इस्तेमाल करके इंदिरा गांधी ने पूरे देश पर emergency लगाई थी। इंदिरा गांधी का यह मानना था कि ये सारे जो प्रोटेस्ट हैं ये गवर्नमेंट मशीनरी के खिलाफ हैं और ये प्रोटेस्ट जो है वो देश की आर्मी और नेवी को उसकी गवर्नमेंट के खिलाफ ही भड़का रहे हैं और इसीलिए उन्होंने पूरे देश में ये emergency लगा दी थी। हालाँकि इस आर्टिकल को बाद में अमेंड करके यहाँ पर आर्म्ड रेबेलियन शब्द लगाया गया, क्योंकि इसी मिसयूज के बाद कहा जाता है कि Indian Democracy पर यह emergency एक ब्लैक स्पॉट है, यानी कि काला धब्बा है। अब जो ये video के स्टार्टिंग में दो सवाल आए थे कि आखिर ये emergency क्यों लगाई गई थी, क्या जेपी आंदोलन को दबाने के लिए emergency लगाई गई थी या इंदिरा गांधी ने अपनी सत्ता को बचाने के लिए, अपनी प्रधानमंत्री की कुर्सी को बचाने के लिए ये emergency लगाई थी? तो ये डिसाइड करना अब आपके ऊपर है कि आखिर ये emergency देश पर क्यों लगाई गई। आज के video में इतना ही। Thank you and have a nice day.